Hello everyone, welcome to Rita Arora recipes channel. आज हम बनाने जा रहे हैं सांभर, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी तो है ही, साथ ही न्यूट्रिशियस भी है और आप इसे idli, सांभर, vada या फिर चावल के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए फिर देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कप अरहर की दाल ली है और इसे हम इस बाउल में डाल के पहले अच्छे से धो लेंगे। हमने इसे दो से तीन बार अच्छे से पानी से धोना है। धोने से इसमें जो भी इम्प्योरिटीज़ होगी या जो भी इसके ऊपर पॉलिश होगी वो निकल जाएगी। और ये देखिए दाल को हमने अच्छे से धो लिया है और अब हम इसे कुकर में डाल देंगे। और साथ ही में मैं इसमें तीन कप पानी डाल रही हूँ। साथ ही नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग और एक छोटी चम्मच ऑयल डाल देंगे। अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और इसे चार सीटी आने तक दाल को हम उबाल लेंगे। और जब तक हमारी दाल उबल रही है तब तक हमने कुछ सब्जियाँ ली हैं, जिसमें मैंने एक प्याज को रफली काट लिया है, छः से सात बीन्स काटी हैं, एक गाजर को काट लिया है और थोड़ा सा सीताफल लिया है या जिसे कद्दू भी कहते हैं, और आधा कप लौकी ली है और एक टमाटर लिया है। आप चाहें तो इसमें अपनी मनपसंद कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं या कोई भी इसमें से निकाल सकते हैं, जैसे आप इसमें बैंगन डाल सकते हैं, भिंडी डाल सकते हैं, तो ये आपकी अपनी चॉइस है। और इसमें अगर आपको ड्रम स्टिक मिलती हैं तो वो आप ज़रूर डाल लें, क्योंकि मुझे ड्रम स्टिक नहीं मिली है, लॉकडाउन है तो मैंने इसमें नहीं डाली है। और ये देखिए दाल हमारी अच्छे से गल चुकी है। मैंने इसे चार सीटी आने तक पकाया है और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं। इसे हम करछी से ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साथ साथ मैश भी कर लेंगे हल्का सा, लेकिन हम इसमें ब्लेंडर नहीं चलाएंगे। ब्लेंडर चलाने से जो इसका टेक्सचर है वो बहुत ही ज़्यादा घुल जाएगा, बहुत ही ज़्यादा वो ठंडी होने के बाद जम सी जाएगी, तो आप इसमें ब्लेंडर ना चलाएं। और हम इसे बाद में भी पकाएंगे तो ये और ज़्यादा अभी अच्छे से घुल जाएगी, अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगी। और अब हम इसमें ये सब्जियां डाल देंगे जो हमने काट कर रखी थी, ये बीन्स, गाजर, सीताफल और लौकी भी। और साथ ही में मैं इसमें दो कप पानी डाल रही हूँ। सब्जियाँ हम बाद में डाल रहे हैं क्योंकि हम नहीं चाहते कि सब्जियाँ दाल के साथ एकदम अच्छे से घुल जाएं। अगर आप पहले डाल देते तो सब्जियाँ बिल्कुल अच्छे से मैश हो जाती, जो हमें बिल्कुल नहीं अच्छी लगती। तो अब हम इसे बाद में डालेंगे, इससे सब्जियों की शेप भी रिटेन रहेगी और वो थोड़ी सी सॉफ्ट भी हो जाएंगी। और अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे एक सीटी आने तक पका लेंगे। एक सीटी से ज़्यादा आप इसे बिल्कुल ना पकाएं। और ये देखिए हमने सब्जियों को सिर्फ एक सीटी आने तक पकाया है। इनकी शेप भी रिटेन है और ये हल्की सी सॉफ्ट भी हो गई हैं, तो हमें बिल्कुल ऐसी ही चाहिए थी। और अब हम इसके लिए तड़का तैयार करेंगे। तड़के के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई में दो से तीन चम्मच ऑयल डाला है। उसमें दो चुटकी हींग डाल देंगे, साथ ही एक चम्मच सरसों डाल देंगे, आधी चम्मच राई डालेंगे। गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखेंगे और इसे अच्छे से स्प्लटर होने देंगे या फिर आप कहेंगे कि चटकने देंगे। ये देखिए अच्छे से स्प्लटर हो चुकी है। तो अब हम इसमें तीन साबुत लाल मिर्च डाल देंगे, इसे भी साथ ही भुनेंगे और साथ ही थोड़े से करी पत्ता डाल देंगे। मेरे पास सूखे करी पत्ता है तो मैं डाल रही हूँ, अगर आपके पास ताज़े हों तो आप ताज़े ही डालें।
और अब हम इसमें एक प्याज डाल देंगे जो हमने रफली काट लिया था और साथ ही एक चम्मच अदरक डाल देंगे और इसे भी अच्छे से इसके साथ भून लेंगे। प्याज को हमें ज़्यादा ही ब्राउन करने की ज़रूरत नहीं है, बस हल्का सा सॉफ्ट हो जाए उतने तक हम इसे पकाएंगे। और अब हम इसमें एक टमाटर डाल देंगे रफली कटा हुआ, इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे ढक देंगे। ढक के हम इसे एक से दो मिनट पकाएंगे जब तक हमारा टमाटर अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता। और ये टमाटर देखिए हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो अब मैं इसमें तीन चम्मच सांभर मसाला डाल रही हूँ। आप किसी भी कंपनी का यूज़ कर सकते हैं, मैंने एम डी एच कंपनी का यूज़ किया है। साथ ही इसमें आधी छोटी चम्मच गरम मसाला डाल देंगे और एक छोटी चम्मच देगी मिर्च पाउडर डाल देंगे, जिससे इसका कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। इसमें हमें ज़्यादा मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सांभर मसाले में ऑलरेडी सारे मसाले होते ही हैं। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ ताकि हमारे मसाले जले ना, और इसे ढककर बस एक मिनट के लिए पका लेंगे ताकि मसालों का कच्चापन चला जाएगा। और ये देखिए एक मिनट हो चुका है, हमारे ये मसाले अच्छे से भुन चुके हैं, इसमें ऑयल सेपरेट हो गया है और इसमें से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है। और अब हम इस तड़के को तैयार दाल में डाल देंगे। और साथ ही में मैं इसमें आधा कप इमली का पानी डाल रही हूँ। अगर आपके पास इमली ना हो इस समय तो आप इसमें अमचूर भी डाल सकते हैं या फिर नींबू का रस भी डाल सकते हैं। और साथ ही मेरे पास यहाँ पर गुड़ नहीं है तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा गुड़ का पाउडर डाल रही हूँ। अगर आपके पास गुड़ हो तो आप गुड़ डालें या फिर चीनी भी डाल सकते हैं। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसे फिर से गैस पर रख देंगे और हाई फ्लेम पर इसे एक उबाला आने तक पका लेंगे। इस समय सांभर की कंसिस्टेंसी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं, जैसा आप चाहते हैं। आप इसे पतला बनाना चाहते हैं या फिर इसे थिक रखना चाहते हैं तो आप इस हिसाब से इसमें पानी डाल सकते हैं। तो मैंने इसमें पानी और ज़्यादा नहीं डाला है, सिर्फ आधा कप ही डाला है क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा पतला सांभर नहीं पसंद है। तो इसलिए अब हम इसे देखिए अच्छे से उबाल लेंगे। और ये इसमें बहुत बढ़िया से उबाला आ चुका है, बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इस समय पूरे घर में। तो ये हमारा सांभर बनके तैयार है और आप इसे गर्मा गर्म सर्व करें चावल के साथ, dosa, idli या फिर vada, किसी के साथ भी आप इसे एंजॉय कर सकते हैं या फिर इसे रूखा खाने में भी बहुत मज़ा आता है। तो आप इस टेस्टी, न्यूट्रिशियस और Healthy Recipe को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करें। और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल Rita Arora Recipes को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई नई रेसिपीज़ के लिए।